कल सीटेट btet के अभ्यर्थी जो हैं Patna की सड़कों पर आंदोलन कर रहे थे। डाक बंगला चौराहे को लगभग तीन घंटे बाधित कर रहे ट्रैफिक व्यवस्था को, और ऐसे में एक वहां से वीडियो सामने आया जिसको लेकर Bihar की राजनीति गर्म हो गई है और लगातार अधिकारियों पर सवाल खड़े होने लगे हैं और Bihar की सरकार पर सवाल खड़ा हो रहा है। जो विपक्ष में अभी बीजेपी जो आई है, पहले एनडीए की सरकार थी, अब महागठबंधन की सरकार बनी है और बीजेपी विपक्ष में आई है, वो अधिकारियों पर सवाल खड़े कर रहे हैं, क्योंकि adm ने कल जिस तरीके से लाठी भांजा है, एक अभ्यर्थी को बुरी तरीके से पीटा और उसके हाथ में तिरंगा था। इसको लेकर अब बीजेपी ये कह रही है कि अफसरशाही फिर हावी है और हम लगातार कहते थे कि अफसरशाही हावी है, लेकिन दोनों सरकार में अंतर है। उस समय भी अफसरशाही था, लेकिन उस समय भाजपा कुछ नहीं कर पा रही थी और इस समय के अफसरशाही पर आरजेडी मुखर होकर बोल रही है और एक्शन भी ले रही है। इस तमाम मुद्दे पर बात करेंगे, हमारे साथ हमारे सहयोगी बिरजू मौजूद हैं। और एनडीए सरकार में अफसरशाही हावी जो था उस समय क्या होता था और महागठबंधन के सरकार पर अफसरशाही पर क्या होगा, इस बारे में चर्चा होगी। बिरजू, एनडीए की जब सरकार थी तो लगातार एनडीए के जो भी नेता थे, मंत्री, विधायक, यहाँ तक कि विधानसभा के अध्यक्ष भी कहते थे कि दारोगा उनका बात नहीं सुनता है और अफसरशाही पर हमेशा सवाल खड़े हुए। अभी भी महागठबंधन की सरकार है, अफसरशाही पर सवाल खड़े हो रहे हैं। कल जिस तरीके से adm साहब ने लाठी भाजा है, अभ्यर्थी को जिस तरीके से बुरी तरीके से पीटा है और फिर पत्रकारों के साथ बदतमीजी की, क्या लगता है कि वाकई में तेजस्वी यादव एक्शन ले पाएंगे? क्या नीतीश कुमार उनको एक्शन लेने देंगे? क्योंकि आमतौर पर तो ये देखा नहीं गया है।
देखिए, इसमें दो सवाल है। पहली बात तो कि Bihar में एनडीए की सरकार थी उस वक्त भी भारतीय जनता पार्टी सवाल उठाती थी अफसरशाही को लेकर, ठीक है, दबे जुबान में ही, लेकिन बोलती तो थी उस वक्त भी। और सच्चाई भी क्या था ये सभी लोग जानते थे। अधिकारी जो है वो नहीं सुनते थे, अपनी मन मुताबिक जो काम करते थे। दूसरी बड़ी बात है कि आज सियासत की गणित जो है Bihar में बदल गई है। महागठबंधन तेजस्वी यादव की सरकार नीतीश कुमार के साथ मिलकर बन गई है। तो सबसे बड़ा सवाल है कि तेजस्वी यादव जो कल तक अफसरशाही को लेकर मुखर होकर बोलते थे, आज सरकार में आए हैं और जिस गलती को वो गलती मान रहे हैं, adm की कार्रवाई और जिस प्रकार से लाठी भांजी गई छात्रों पर, अभ्यर्थियों पर, वो गलत है, वो सरासर गलत है, सभी लोग मानते हैं। तेजस्वी यादव ने तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बोला कि भाई जो हुआ वो गलत हुआ, हमने Patna डीएम से बातचीत किया है, कार्रवाई होनी चाहिए, दो दिनों का जो है वो मोहलत लिया गया, दो दिनों जांच कमेटी जो बैठाई गई है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि तेजस्वी यादव, क्या उनकी बात डीएम से हुई? डीएम ने भी ये बात कहा कि बातचीत हुई है, कार्रवाई जो है वो रिपोर्ट आने के बाद, जांच रिपोर्ट आने के बाद होगी। तो क्या सबसे बड़ा सवाल है कि नीतीश कुमार कार्रवाई करने देंगे या करेंगे? क्या यह संभव हो पाएगा? ये संभव हो पाएगा। कैसे हो पाएगा, इस बात को समझना होगा।
एनडीए की जो सरकार थी उस वक्त के गणित बहुत अलग थे। भारतीय जनता पार्टी क्या थी, भारतीय जनता पार्टी जो है वो मुखर होकर नीतीश कुमार का विरोध नहीं कर सकती थी। ये शीर्ष आलाकमान का फरमान था कि किसी भी हाल में, चूंकि भारतीय जनता पार्टी के पास कोई नेतृत्व Bihar में नहीं है, वो नीतीश कुमार के सहारे ही थी। लेकिन आरजेडी तेजस्वी यादव एक नेता बने हुए हैं और आज के संदर्भ में जो गठबंधन हुआ है बहुत कुछ कंप्रोमाइज भी हुआ है, बहुत कुछ कंप्रोमाइज हुआ है, चाहे अफसरशाही को लेकर भी हो।
लगभग एक आध दो महीने बैठ के बैठ कर बैठक हुआ, उसके बाद आ, आ, जी।
बहुत लंबी दो दिनों का गठबंधन तो है नहीं, लंबा बातचीत चला कई मुद्दों पर सब कुछ। और दूसरी बड़ी बात है कि सिर्फ Bihar में ही गठबंधन नहीं है, ये बहुत आगे देखकर, चूंकि बातचीत हो रही है कि प्रधानमंत्री बनने की बात हो रही है, राष्ट्रपति बनने की, नीतीश कुमार को बहुत कुछ त्यागना होगा, तभी तो सभी को एकजुट करना होगा, तो बहुत कुछ त्यागना भी होगा। दूसरी बड़ी बात है कि अफसरशाही को लेकर इस प्रकार से सवाल उठ रहे हैं और adm पे कार्रवाई होगी या नहीं होगी। ये adm वही है ना के के सिंह जो विधानसभा में थे पूरे प्रकरण में, ये वही adm है जो द्रौपदी मुर्मू जब Patna आई थी वोट मांगने के लिए, राष्ट्रपति की जो उम्मीदवार थी उस वक्त, तो दिल्ली के अधिकारियों के साथ बदतमीजी किया था इन्होंने। ये वही है जो जब महिला जो अभ्यर्थी थे वो जब प्रदर्शन कर रहे थे अपनी मांगों को लेकर, उनको भी, उन पे भी लाठियां बरसाई थी।
अभ्यर्थी हैं जी, बहुत बुरी तरीके से पीटा था।
तो इनका, इनका जो चरित्र जो है वो पहली बार सामने नहीं आया, इससे पहले भी आया है, लेकिन इस बार मामला हाईलाइट इसलिए हो जाता है कि सरकार में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने तुरंत adm, dm से बात किया और कहा कि इस पर कार्रवाई कीजिए। दो दिनों में कार्रवाई भी होगी। अगर कार्रवाई तेजस्वी यादव के पहल पर नहीं होती है तो एक गलत मैसेज जाएगा अफसरशाहों में भी कि भाई सियासत की गणित बदला है, लेकिन काम वही अनुसार होगा जैसे पहले होता था। दूसरी बड़ी बात है कि उन लोगों में भी जाएगा जो इस उम्मीद से बैठे थे कि तेजस्वी के आने से जो अफसरशाही है वो कम होगा उन लोगों में। और दूसरी बड़ी बात, तीसरी बड़ी बात है कि तेजस्वी यादव चाहेंगे कि 100% कार्रवाई हो, क्योंकि वो चाहते हैं कि अफसरशाहों में एक मैसेज जाए कि सत्ता परिवर्तन हुआ है, गणित बदले हैं, हम आ गए हैं सरकार में, तो इसलिए अफसरशाहों में यह कार्रवाई सुनिश्चित हो और एक मैसेज जाए कि भाई हम आ गए हैं, अगली बार से ऐसी कोई गलती नहीं होनी चाहिए।
ऐसा नहीं लगता है कि adm जो है, लॉ एंड ऑर्डर के adm है, उनको सुलझा होना चाहिए, उनको शांत रहना चाहिए, क्योंकि आमतौर पर देखा जाता है कहीं भी अगर अभ्यर्थी आंदोलन कर रहे होते हैं तो वहाँ पर adm साहब जाते हैं। कल सीटेट btet के अभ्यर्थियों को वो सलाह दे रहे थे, आदेश दे रहे थे। उस समय उन्होंने कहा कि आप बिन बुलाए मेहमान हैं, आप इस तरीके से ना करें, आपके साथ अगर कुछ भी होता है उसके जिम्मेदार आप हैं। ठीक है, वो एक तरह से उनको डरा रहे थे कि आप लोग डर के चले जाइए। वो जो अभ्यर्थी था उस भीड़ से अलग होके सड़क पर बैठा हुआ था, झंडा हाथ में तिरंगा लिए वो शायरी बोल रहा था, कविता बोल रहा था, सरकार के ऊपर तंज कस रहा था। उसके बालों को पकड़ के खींचना, फिर उसके हाथ को पकड़ के खींचना, फिर एक सिपाही के हाथ से डंडा लेकर और जिस तरीके से उसको पीट रहे थे, और जब पत्रकार उनसे सवाल करने गए उनको भी धक्का दे देना, गाली देना, और अब adm साहब आग बबूला हो जा रहे हैं, उलझ जा रहे हैं, किसी के साथ उलझ जा रहे हैं, कोई भी सवाल पूछ रहा है उलझ जा रहे हैं, तो ऐसे लोगों को adm रखना सही है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि लॉ एंड ऑर्डर है उनके पास, विधि व्यवस्था को सब कुछ सुचारू तरीके से करना है। अगर वही वो सांड की तरह भड़क भड़क जाएंगे तो फिर बाकी अधिकारियों का क्या होगा, जिनकी जवाबदेही बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन adm साहब की जवाबदेही बहुत ज़्यादा है। सब कुछ सुचारू तरीके से हो, लॉ एंड ऑर्डर कैसे मेंटेन हो इसको भी देखना है। तो बड़े अधिकारियों को तो और शांत तरीके से होना चाहिए भाई, शांत मेंटेलिटी को होना चाहिए, ताकि बहुत एक, एक आम जो सिपाही था वहाँ पे Bihar पुलिस का, वो बहुत अच्छे तरीके से पोलाइटली लोगों को हटा रहा था, रिक्वेस्ट कर रहा था, जो उनका फर्ज था वो कर रहे थे वो एक सिपाही होने के नाते।
उनसे ज्यादा शांत तो सिपाही रहते हैं, वो शांत था कल जिस तरीके से, बिल्कुल
दूसरी बड़ी बात है कि वो एरिया जो था डाकबंगला, वहाँ पे अभ्यर्थियों को नहीं पहुँचना चाहिए था, वो एक अलग मैटर है। उनके लिए धरना स्थल बनाया गया गर्दनी बाग में, वो एक अलग बात है। लेकिन अगर वहाँ अभ्यर्थी पहुँच गए हैं तो ये फेलुअर जो है वो प्रशासन की है।
बिल्कुल
प्रशासन अपनी मुस्तैदी, आज क्या है भाई, 144 लगा हुआ है, आप घूम लीजिए ना चारों बगल, कहीं कोई प्रशासन नहीं है।
कहीं प्रशासन नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल।
144 से अगर कोई प्रवेश करता है उस एरिया में, 144 के एरिया में, तो उसे रोकने वाला कोई नहीं है। ये हर रोज होता है। प्रशासन की लापरवाही के कारण ही लोग वहां पहुंच गए थे, अभ्यर्थी वहां पहुंचे थे।
ऐसे भी ऐसे भी कल जेपी गोलंबर पर प्रशासन थी, ठीक है, गांधी मैदान में लगभग दो घंटे से ये लोग बैठे हुए थे, अपना पूरा जो भी प्रकरण है उसको अंजाम दे। उसके बाद ये लोग डाक बंगला चौराहे पर जाते हैं, कहीं प्रशासन इनको नहीं रोकती है। जेपी गोलंबर के पास ये जाते हैं, वहां प्रशासन इनको रोकती है। लगभग ग्यारह बजे ये जेपी गोलंबर पहुंचते हैं, वहां दो बजे तक पुलिस के साथ होती है, कभी वो आगे बढ़ते हैं, कभी पुलिस उनको पीछे ले जाती है। उसके बाद दो बजे ये प्रकरण होता है, adm साहब डंडा उठाते हैं, पीट देते हैं अभ्यर्थी को।
देखिए, आमतौर पे शशांक क्या होता है कि हमने कई आंदोलन को आपने भी कवर किया स्टूडेंट का, वो lathi charge, वाटर कैनन का इस्तेमाल हो, आंसू गैस के गोले भीड़ को नियंत्रण में करने के लिए, भीड़ को हटाने के लिए प्रयोग किया जाता है।
जी बिल्कुल।
मतलब कि वो आसमान फायरिंग जो है वो हम लोगों ने देखा है, लेकिन हाथ में तिरंगा और उस पर दनादन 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 आप लाठी बरसाए जा रहे हैं। आपको थोड़ा सा भी इस बात का नहीं है, सोच रहे हैं कि भाई हाथ में तिरंगा है और जिस प्रकार से उस निहत्थे पर आप लाठी बरसा रहे हैं, मतलब क्या समझ लिया आप लोगों ने? आपने क्या समझा है? आपने ये तो नहीं समझा कि तानाशाही सरकार है यहाँ पे कि भाई हम जो करेंगे वो कोई रोकने वाला नहीं है।
और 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 एक बात कि adm साहब से सिपाही और वहाँ के जो बड़े अफसर थे, जो adm से नीचे हैं, वो भी परेशान हैं। हमने देखा कि वो लोग आए और हम लोगों से पूछे कि कौन था कौन था, तो हमने तस्वीर दिखाई, कह रहे छोड़िए ना, ये तो पगला गया है। सिपाही और अधिकारी कह रहे हैं adm के बारे में, हम नाम नहीं लेंगे, लेकिन वो कह रहे हैं कि छोड़िए ना, ये क्या इनके बारे में बोला जाए।
उन, उन, उनका कैरेक्टर जो है ना वो शुरू से हमने कई उदाहरण आपको दिए, चाहे द्रौपदी मुर्मू हो, अलग अलग स्टूडेंट के जो आंदोलन हुआ करते थे उस वक्त जो उन, उनका बिहेवियर जो रहा है छात्रों के साथ, अभ्यर्थियों के साथ, वो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण रहा है शुरू से ही।
जी बिल्कुल, हर बार हर बार होता है।
और कल की जो घटना हुई है वो काफ़ी निंदनीय है, वैसे हालत में नहीं होनी चाहिए भाई किसी भी हालत में।
मतलब आप
अब आप सोचिए देश का तिरंगा, जिस देश का तिरंगा मेरे हाथ में हो, आप भूल गए यूक्रेन का युद्ध, जब भारतीय हाथ में तिरंगा लेकर खड़े आते थे और वो सेफ महसूस करते थे अपने आप को, आज उसी तिरंगा लिए हुए खड़ा बच्चा आप देश में सुरक्षित नहीं है, आप उसे पीट रहे हैं, आप ऐसे ऐसे पीट रहे हैं, वो अधमरा की स्थिति में हो गया। वो थोड़ा सा भी तो आंख में जो लाज होता है पानी, वो होनी चाहिए अधिकारियों को।
और और चलिए, तो क्या लगता है कि महागठबंधन की सरकार पर adm साहब पर कार्रवाई होगी, जो बैठा हुआ है कार्रवाई करने के लिए, जो टीम गठित की गई है?
देखिए, हर एक कोशिश होगी तेजस्वी यादव की तरफ से कि तेजस्वी को एक मैसेज देना है नौकरशाहों में कि सियासत के गणित बदले हैं, तो इसलिए आपको बदलना भी होगा, तेवर भी बदलना होगा, क्योंकि वही तेजस्वी यादव हैं जो अफसरशाही को लेकर सवाल उठाते थे, जो यह कहते थे कि एक मंत्री का बात एक दरोगा नहीं सुनता है।
जी बिल्कुल
और सिर्फ तेजस्वी नहीं कहते थे, विधानसभा अध्यक्ष भी कहा करते थे विधानसभा में कि मेरी बात जो है, हम आसन पर बैठे, मेरी बात एक दरोगा तक नहीं सुनता है।
बिल्कुल, कई बार मंत्री का मंत्री का फोन तक नहीं उठाया जाता है।
तो वही तेजस्वी यादव एक मैसेज जरूर देंगे, एक मैसेज जरूर देंगे, कार्रवाई हो, और एक मैसेज है अफसरशाहों में कि हम आ गए हैं, इसलिए अगली बार से ऐसी कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए।
चलिए, तो देखिए महागठबंधन की सरकार बनी है और adm साहब पर कार्रवाई जो है बहुत जल्द होने वाली है। दो दिन के बाद पूरा मामला जो है वो सामने आ जाएगा और देखने वाली बात है कि adm साहब पर कार्रवाई क्या होती है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.